करना चाहता है बाहर बैठके वो सोचता है यहाँ पोलिटिकल इंड्रेस्ट हैं अंड्रेस्ट हैं मैं क्यूं यहाँ पर पैसे लगाऊं तो एक आज विश्व में भारत ने अपनी एक अच्छी पहचान भी बनाई है और वो मिडिया की ताकत से भी आगे निकल गई है अब जहां तक मिडिया का सवाल है वो क्यों ऐसा करते हैं किसके कारण करते हैं किसके लिये करते हैं किसके कहने से करते हैं किसके दबाओं में करते हैं ऐसे विश्वों पर मेरा टिपने करना उचीत नहीं है लेकिन मेरा इतनी समझ जरूर है कि मेडिया वर्ल में भी एक बहुत बड़ा competition है उनको भी टीकने के लिए अपने व्यापारी खीतों के लिए भी बहुत जिद्द जहाद करने पड़ रही है वो भी एक element है मेडिया की कुछ मजबूरिया भी है उनकी इस सब के बाउजिद्द हमारी बात दुनिया में पहुंची है इनी लोगों के माध्यम से पहुंची है क्या अच्छे लोग भी है नहीं है जहां तक विद्देश का मेडिया का कुछ सवाल है कि दुनिया में मैंने देखा है कि कोई ही देश होगा रेर एक्सेप मैं बारत की बात नहीं करूँ मैं बारत की बात करूँ कि जहां का कभी नहीं करते हैं तो कभी-कभी ये मेडियाχास भी उनके देश के इतों के लिए भी देशों के बीज की जो यो इस परदा होती है तो एक लाइन डॉय करते हैं तो उनकी अपनी दुनिया है चलने दीजिए लेकिन आप कारण है का आज सबसे ज़्यादा FDI है भारत में क्या कारण हैं सबसे ज़्यादा FIA है क्या करना इतना निवेश आ रहा है क्या कारण है कि जब आउश्मा करोना आया धुनिया के डेड़ सोस के करिब देश भारत की दवाइ के लिए हम मुझे लगा था रहुं दुनिया के मैक्सिमम लोग ने मुझे पर टेलिफोन करके दवा उनकी मजबुरियां होगी मैं तो दुनिया के लोगों के सामने सत्य लेकर करके जाता हूं सच्चाए पोहुंचा के रहता हूँ और धारत के दित कर सिचिर निदा कुछ है समाजवाद के बारे में आपने कहा कि जो समाजवादी पार्टी है ये फेक सोशलिस हैं नकली सोशलिस हैं तो समाजवादी है कौन फिर उत्तर प्रदेश में क्योंकि अर्थ शास्त्री कहते हैं कि बीजेपी जो है वो पहले एकनॉमिक पॉलसीज में राइटिस थी फिर वो सेंट्रिस होगे अब वही समाजवाद बन गए हैं पहली बात है भारतिय जनता पार्टी जनसंग के जमाने से हमारी आर्थिक सिधानतों की विचर्चाप सुनोंगे तो यही रही है कि हम देश की जनता पर भरोसा करते हैं दे हम वो नीतिया बना रहे हैं कि उनको सबसे ज़्यादा आउसर मिले हैं उद्ध दूसरी बात है हमारा मत है गवर्मेंट है नो बिजनेस टू यह बिजनेस अब यह कहां समाजवाद के साथ बढ़ता है यह तो समाजवाद के वह खिलाब है सरकार का काम है गरीब के लिए भो गरीब को पीने का शुद्ध पानी दो सरकार का काम है गरीब अबर बिमार है तो उसको इलाज की व्यवस्ता करो सरकार का काम है गरीब गाउं गाउं तक को रास्ते बनाओ लोकों को जाने आने के सुविदा करो सरकार का काम है कि हमारा देश का अग्रिकल्चर ताकत जो है विश्व के बाजान में कैसे पहुँचे, इसके लिए कुछ वेवस्ता करो, छोटे किसान, उसको दर किना रखी गया, उसकी चिंता करो, और मेरी प्रात्मिक का यही है, मुझे लोगों को घर देना है, मुझे गरीबों को साउचाले देना है, मुझे गरीबों को धुए से मुक्त करना है, मुझे गरीबों को घर में शुद्ध पीने का पानी पहुचाना है, मुझे गरीब के बच्चों को पढ़ाना है, अगर कोई इसको समाजवाद कहता है, तो मेरा मुझे ये समाजवाद मनजूर है क्योंकि मैं मैं समाज के लिए हूँ लेकिन मैं जो चर्चा करता हूँ नकली समाजवाद वो ये है ये पूरी तरह परिवार बाद है लोहिया जी का परिवार कहीं नजर आता है क्या वो भी तो समाजवादी थे, जॉर्ज फर्नार्डिस का परिवाद नजर आता है क्या, वो भी समीजवाद थे, नितिश बाबू हमारे साथ काम कर रहे हैं, वो भी तो समाजवादी है, परिवार का नजर आता है क्या, यह समाजवादी लोग है, लेकिन यह लोग देखिये है, पीरा परिवार, मुझे एक बार किसे ने चिठी भेजी थी, मैं तो भूल गए आज, उन्होंने कहा कि इनके परिवार से, यह सपा जो है उत्तर पर देखा, 45 लोग ऐसे थे, जो किसी ने किसी पदपर थे, एकी फेमिले के 45 लोग, और किसी और ने मुझे कहा, कि उनके पूरे परिवार में, 25 साल की उमर के करीब-करीब सभी व्यक्ति को चुनाव लड़ने का मोका दिया गया है, क्या यह परिवारवाद के लोग तंदर के लिए खत्रा है, इसलिए मैं कह रहा हूँ. तो अखिलेश और जैन दोनों कहते हैं कि परिवारवाद सिर्फ उनकी पार्टी में नहीं, आपकी पार्टी में भी है, रहुल गांदी भी कहते हैं कि परिवारवाद से जुड़े मतलब सेकंड जेनरेशन लीडर्स तो आपकी पार्टी में भी है. बहुत फर्क है ये फर्क अच्छा सवाल पूछा आपने मैं थोड़ा विस्तार से जवाब दूँगा बुरा मत मानिये लेकिन देश की जनता को मैं जूट के सामने सत्य समझाना चाहता हूँ एक परिवार से अलेक लोग जनता के बीच में जाएं एक परिवार से दो लोग जाएं तिन लोग जाएं और जनता उनको चुनाव करके भीजे वो एक राजनीती का पहलू है लेकिन दूसरा एक परिवार के लोग ही उस पार्टी के अध्यक्ष बने उस पार्टी के ट्रेजर बॉड़ बने पीता जी अगर नहीं कर सकते हैं तो बेटा अध्यक्ष बने बेटा नहीं कर सकता है और बुड़ा हो गया है तो उसका बेटा अध्यक्ष करें पीता नहीं रहे तो पुत्र करें यह जो विरासत और वार्षा बारिश के रूप में चल रहा है डाइनेस्ट्री क कि बरबादी कहां से हो रही है जम्मू के श्मीश से सुरू करिए दो पार्टीय में रही वहां दोनों परीवार की पार्टी आए अभी तक उसका कोई नया नेता देखा हैं निया आज देश में जो 18-40 साल की उमर के लोग है उन्होंने इन पार्टियों के जितने नेकता यह की परिवार के देखें दोनों पार्टी पंजाब में देखिए परिवार वाली पार्टी आप हरियाना में देखिए परिवार की पार्टी उत्तर प्रदेश देखिए परिवार की पार्टी जारखंड देखिए परिवार की पार्टी आप तमिल नदु में जाईए परिव परिवार ही पार्टी चलाता है परिवार जो चाहें उनका भड़ा यह लोग तंत्र के लिए बहुत से बड़ा खत्रा है एक पार्टी के दो लोग अगर MLA बन गए MP बन गए तो पार्टी परिवार की नहीं बनी है और यह यह दोनों को फर्क समझना होगा कोई ऐसा कहकर के इ सबसे बड़ा दुश्मन है क्योंकि लोग तंत्र के मुर्भुत सिध्धानतों को ही वो नकारता है दूसरा जब परिवार वादी राजनीती चलती है परिवार ही सर्वोपरी होता है परिवार को बचाओ पार्टी बचे या न बचे परिवार को बचाओ देश बचे या न ये जब होता है तब सबसे पहले casualty कौन सी होती है परिवारवादी राजनिती में casualty कौन सी होती है बेटा जैसा भी होगा लेकिन वही अगला देक्ष बनेगा तब सबसे बड़ी casualty talent की होती है और सार्वजनिक जीवन में जितनी ज्यादा अधिक talent आये बहुत जरूरी है इस को राजनिती से आने से रोकते हैं मान लीजे कोई नवजवान है जिसको भारती जनतापाटी में नहीं जाना है लेकिन मैं राजगी भलाए के लिए काम करूँगा तो मैं नहीं चलूँगा सब नवजवान डर रहे हैं सार्वजनिक जीवन में आने से भारती जनतापाटी को आ रहे हैं तो लोगों को लगता है कि भारती जनतापाटी क्यों बढ़ रही है